इंदो के प्लास्या थाना शेत्र के महज कुछ ही कदम की दूरी पर पुलिस को दो दिन पुरानी एकर संदिक परिस्तित्यों में शब मिला है बताया जा रहा है कि युवक मुल्टाह महराश्ट को रहने वाला है पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के आधार पर मौल के कानूर का पता चलेगा दरसल मामला पलासे थाना शेत्र के महज कुछ ही कदम की दूरी पर पुलिस को सूशा मिली थी कि एक शब संदिक परिस्तित्यों में पड़ा हुआ है बदाय जा रहा है इस शब दो दिन पुराना है उम्रतक की पहचान अनुबोल लिवासी महराश्ट के रूप में हुई है फिलहाल पलिस शब को बरामत कर पोस्ट मार्टम के लिए एमवाई अस्पदाल भीजवा दिया है सब्दावता अदीफ शराफ पीने के कारण ये वक की मनद्दी होना बदाया जारा है फिलहाल पलिस पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मोत के कारणों का खुलासा कर सकीगी गारोज अब बदाव के लिए यह कौन है आप यह मार्टम के वाशी लोके है और यह यह बार्व राए को ठाने के बाद के वाद पए तिक नाम भी नहीं वहां मिलें है क्या नाम है इनका इंका अमल जाद है आचा और यह कैसे इनका मृत्ति कुछ पता चल रहा है दो दिन से यह करते हैं आपका नाम क्या करते हैं आपका नाम सर क्या जानकारी मिली आपको कि सुबह यहां के चोकेदार है जैसी कलाली का कंता परसाथ कालाली के सामने अमल लोबास रहा है जो अमर तास्तां पराएं सब्सक्राइब करते हैं यह क्या लग रहा है किस कारण इसकी मृत्ती हुई है अभी संदीक दे परस्तितियों में पियां के बादी पर चले वाइस ओपराइब के इन नौर से तब्रेस खान की पूर्ट